निधि क्या डालेगी हॉर्लिक्स?
नहीं ऐसे ही ले लूँगी पापा जी।
मैया तो ले लिया बोनवीटा ले एक चम्मच।
ना वेट बढ़ने लग गया फिर मोटी होगी। इसलिए। Vihaan ले लेगा चिप्स। यहाँ मैं ड्राइंग रूम में बैठी हुई थी। Vihaan Vihaan की दादी के गोदी में बैठा हुआ था और जो भाभी हैं उन्होंने देखो दूध ला दिया था Vihaan के लिए भी, मेरे लिए भी। तो मैंने एक गिलास ये दूध पिया था और थोड़ा एक एक दो बिस्किट खा लिए थे मैंने और Vihaan ने भी दूध पिया था, आधा गिलास दूध पी लिया था। तो पापा जी कह रहे थे आप दूध में बोर्नवीटा मिला लो, तो मैं कह रही थी कि नहीं मेरा वज़न बढ़ गया, बोर्नवीटा नहीं मिलाऊँगी, ऐसे ही पी लूँगी दूध।
हम्म। हाँ। हम्म।
Vihaan अपनी दादी के साथ तो बहुत ही जल्दी घुल मिल गया।
है ना भाई दादी का पोता नहीं हूँ मैं।
पी ले बेटा थोड़ा और।
ये इसका दांत चली जाएगी हाथ से। आप बोलते हैं। आप बोलते हैं आप दूध।
हाँ, दादा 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 ये बूढ़ा दादा। बूढ़ा दादा।
तो Vihaan के दादा दादी तो दोनों Vihaan को दूध पिलाने में बिज़ी थे और भाभी ने देखो मेरे लिए प्लेट बना दी थी, सबके लिए खाना परोस दिया था। तो खाने में दिखाती हूँ मैं आपको क्या क्या है। ये पनीर की सब्ज़ी थी और साथ में ये रोटी थी, बाद में रोटी और ले ली थी। Vihaan को मैंने ये चावल खिलाए थे पनीर मिला के, पनीर की सब्ज़ी और चावल Vihaan ने खा लिए थे। साथ में देखो सूखी सब्ज़ी भी थी, आलू गोभी की सब्ज़ी थी। सबसे पहले मैंने दूध पी लिया था एक गिलास, उसके बाद ये देखो मैंने रात को प्रॉपर खाना खाया था और सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी हुई थी, भाभी ने अच्छी बना रखी थी। और ये देखो यहाँ पे सलाद भी काट दिया था। फिर ये अगला दिन सुबह का मैं आपको कुछ दिखाती हूँ, चलो मैं आपको मंदिर दिखाती हूँ यहाँ का। और ये देखो आप सामने, ये जो आपको मूर्ति नज़र आ रही है ना, ये शिव जी वाली, ये मैं लेकर आई थी जब मेरी नौकरी लगी थी ना नई नई, जब मेरी पहली सैलरी आई थी, तो उस सैलरी से मैं जाके सबसे पहले ये लेकर आई थी यहाँ पे। ये मुझे कलर बहुत सुंदर लगा था, ये वाला वाइट कलर में थी ये मूर्ति। मेरे को जैसी ही मेरे को ये मूर्ति आंखों के सामने आई, साढ़े तीन साल बाद मैंने देखी तो मुझे याद आ गया। और यहाँ पर देखिए हमारे ससुराल में लड्डू गोपाल जी की पूजा की जाती है, तो उन्हें इस तरीके से देखो सुलाया हुआ था। रात को सुला देते हैं, फिर सुबह जगाते हैं, नहलाते भी हैं।
उनकी पूजा की जाती है, उन्हें खाना खिलाते हैं, सब कुछ होता है। और यहाँ नीचे आपको मैं दिखा रही थी इस तरीके से, यहाँ पे देखो पूरा मंदिर डेकोरेट किया हुआ है। और नीचे यहाँ पे हमारे हरिदास जी को मानते हैं तो उनकी ये देखो इस तरीके से मतलब पूरा इस पूजा के लिए मंदिर है। और ये मंदिर जो मेरा कमरा हुआ करता था ना, जिसमें मैं सनी के साथ रहती थी मतलब शादी के बाद, उस कमरे में मंदिर बनाया हुआ है मतलब एक कोने में, क्योंकि इस कमरे में शायद अभी कोई नहीं रहता। अब मतलब वैसे मतलब रात को सोता नहीं है कोई इस कमरे में, इसीलिए इस कमरे में मंदिर बना दिया होगा, क्योंकि ये कमरा ना, क्योंकि उस टाइम मैं और सनी मतलब इस कमरे में रहते थे, मैं कमरा आपको दिखा दूँगी थोड़ा सा बाद में। तो इसीलिए इस कमरे में मंदिर बना दिया था। पहले इस कमरे में नहीं था मंदिर कहीं और था। और यहाँ मैं सुबह सुबह आ गई थी ड्राइंग रूम में। आज मैं सुबह चार बजे उठ गई थी। चार बजे उठते ही मैंने सबसे पहले यहाँ पे अपना नीचे आ गई थी। मैंने कहा सब सो रहे थे। दादी भी सो रही थी, Vihaan की दादा भी सब सो रहे थे। तो मैं नीचे आके मैंने सोचा मैं वीडियो की एडिटिंग का काम कर लूँगी, थोड़ा जल्दी इसीलिए उठ गई थी ताकि मैं थोड़ी सी फ्री हो जाऊँगी तो मैं अच्छे से टाइम भी स्पेंड कर पाऊँगी सबके साथ। और ये वाली जो आपको दिख रही है ना कृष्ण जी की जो है, ये Vihaan की दादी लेकर आए थे। और इस तरीके से ये कमरा मेरे हस्बैंड ने सजाया था। मीन्स ये पेंट जो कलर है और ये जो भी मतलब डेकोरेशन है वो सारी मेरे हस्बैंड ने की थी, उनकी पसंद की थी। और जैसे ये सारा जो सजाने का सिस्टम था ना वो मेरे हस्बैंड करते थे, उनको बहुत शौक़ था। ये ड्राइंग रूम है, कोई भी आता है ना जैसे बाहर से बंदा तो वो उन्हें यहीं बैठाया जाता है। मीन्स यहाँ सोफ़े लगे हुए हैं, छोटा सा ड्राइंग रूम है। तो इधर यहीं आई थी मैं सबसे पहले, जैसे यहाँ आई थी ना घर तो सबसे पहले इधर ही आई थी। और ये देखो इधर यहाँ सोफ़े लगे हुए हैं इस तरीके से, फाइव सिक्स सेवन नहीं सेवन सीटर सोफ़े हैं। और बैठने के लिए तो यहाँ पे एक टाइम था जब हम सब बैठ के टीवी देखा करते थे, रामायण महाभारत वो सब आता चलता था ना लॉकडाउन में, यहाँ बैठ के देखा करते थे। मेरे हस्बैंड मैं सब हम मेरे सास ससुर मिल के यहाँ टीवी देखते थे उस टाइम। गुड मॉर्निंग एवरीवन, सुबह के पाँच बज रहे हैं और मेरी आंखें आप देख सकते हो, मुझे इस टाइम नींद आ रही है, लेकिन मैं चार बजे उठ गई थी आज सुबह, अर्ली मॉर्निंग एकदम। और सोई भी लेट थी, बारह बजे सोई थी, बारह मतलब बारह बज गए थे, बारह सौ मतलब नींद तो क्या आई, बस लेटी रही आंखें बंद करके। और अभी देख लो फिर भी मैं जल्दी उठ गई थी। अभी Vihaan ये देखो मेरे साथ लेटा हुआ है, Vihaan सो रहा है। मुझे अभी ऐसे हो रहा है मेरा सिर भारी भारी सा नहीं हो जाता, क्योंकि आप नींद पूरी ना लो, क्योंकि बस मैं उठ गई, मेरी अपने आप ही आँख खुल गई। होता है ना कि आप समझ ही सकते हो और आप तो मुझे बहुत अच्छे से समझते हो। आपके कमेंट्स भी आ रहे थे कि मुझे पता है सब बहुत इमोशनल मोमेंट है मेरे लिए। आप कह रहे थे, निधि, बिल्कुल भी ब्रेक डाउन मत होना, कोशिश करना क्योंकि सब कुछ सामने आना दोबारा से, आपके हस्बैंड से जुड़ी सारी यादें, सब कुछ नज़र आए, सब कुछ दिख रहा हो, बट आपके हस्बैंड ही ना हो। तो बहुत मुश्किल होता है ये सब देखना लाइफ में, फेस करना। रात को बहुत रोए हैं हम। मतलब फिर जैसे ही मतलब फिर लगा ना कि अब नहीं मतलब कंट्रोल होएगा, फिर हम Vihaan के बारे में बात करने लग गए। क्योंकि देखिए ऐसा तो होता ही है। कल रात को मेरी सास मेरे साथ सोए थे, मतलब Vihaan बीच में सोया था, Vihaan का हाथ पकड़ के मैं सोई थी। तो बस वही होता है कि खुद को स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ता है, मजबूत बनाना पड़ता है दिल से, क्योंकि ऐसे आप समझ ही सकते हो। बाकी अब, अब मेरे को भी देख सकते हो, मेरे में काफ़ी फ़र्क देख सकते हो आप। तो एक्चुअली Vihaan की दादी आ गए थे कमरे में कपड़े लेने के लिए। सामने जो अलमारी है ना वो उनकी होंगे, तो उसमें से कपड़े लेके गए हैं नहाने के। वो नहाएंगे फिर, सब अभी नहाने का काम कर रहे हैं। यहाँ पे सुबह सारे जल्दी नहा लेते हैं, मैं भी नहाऊंगी। मैं सोच रही पहले अभी Vihaan की दादी नहा ले, दादा नहा ले, फिर मैं भी नहा के तैयार मुझे भी होना है आज, क्योंकि हमें बहुत से कुछ काम करवाने हैं, हम बाहर भी जाएंगे आज। तो जो ज़रूरी काम है वो तो करने पड़ेंगे, वो करवाने हैं आज हमें। और रात को अभी देख लो वो भी जल्दी उठ गए थे, Vihaan की दादी भी बोल रहे थे तैयार हो जाएंगी, वो नहीं थी। फिर कुछ जो भी है आपको पता चल जाएगा वीडियो में कि मैं क्यों आई हूँ यहाँ पे। साढ़े तीन साल बाद, पूरे साढ़े तीन साल बाद मैं आई हूँ। और ये वाला जो आपको बेड नज़र आ रहा है ना पीछे, ये आ, मतलब मेरी शादी का बेड नहीं है ये, कहीं आप सोचो कि शादी का है, लेकिन ये यही बेड हम यूज़ किया करते थे सनी और मैं, मतलब सोने के लिए रात को, दिन में। मीन्स ये वाला बेड है, देखो ये वाला आपको दिखा रही है, ये पहले का लिया हुआ था, जैसे सनी जब आ, मतलब कई साल पहले, और उसके बाद फिर इसी बेड पे मतलब हम, क्योंकि ये बहुत भारी बेड था और मेरा कमरा था ऊपर का, तो फिर बार बार सेटिंग कौन चेंज करे इतनी मुश्किल से, ऊपर से नीचे लाया नहीं जाते ना बेड सीढ़ियों पे से, बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मेरी जो शादी का बेड था वो नीचे वाले कमरे में रखा हुआ था, और जो ये वाला जो बेड है, ये देखो ये वाला, ये हमारे कमरे में था। ये वाला देखो, इसमें ना ये भी था पीछे खुलता था, इसमें बहुत सामान आ जाता था अंदर, इधर भी साइड में भी इधर। इनमें मेरा पता है क्या होता था, ये देखो ये जो दिख रहा है ना, इसमें मैं मेकअप का सामान रखती थी अपना सारा टोटली। मतलब आज बेड देख रही हूँ मुझे ध्यान आ रहा है, जितना भी मेरा मेकअप का सामान था इसमें से निकालती थी, तैयार होती थी। और यहाँ पे हमारा ना सामान पड़ा रहता था। अभी खाली है ना ये जगह, इधर कुछ कुछ चीज़ें जैसे हम लोग पानी की बोतल रखा करते थे इस कमरे में और क्या करें? क्या कर सकते हैं यार, कुछ नहीं रहा लाइफ में। आप ये सोचो ना, मैं आज ये बेड पे देख रही हूँ, आज मैं बैठी हूँ, Vihaan बैठा है। एक टाइम था यहाँ पे मेरे हस्बैंड हुआ करते थे इस बेड पे। हम लोग ढाई साल हम, जब हम, मैं शादीशुदा ज़िंदगी थी मेरी, उसके बाद तो आपको पता ही है हस्बैंड की डेथ हो गई। तो यहाँ पे इस बेड पे हम रहते थे और कभी हमने एक दिन भी ना अपनी ज़िंदगी में ऐसा नहीं बिताया जब मैं, मेरा Vihaan और मे, मेरे पति, हम तीनों एक साथ कभी बेड पर नहीं सोए ज़िंदगी में। वो मौका ही नहीं मिला हमें। एक होता है ना पति पत्नी बच्चे, सपना ज़रूर देखते थे कि हाँ हमारा बच्चा होगा, फिर वो हमारे साथ Vihaan, सनी, लेकिन मेरा जापा चल रहा था। जापा आप समझते हो ना, मतलब बेबी होने के बाद पैंतालीस दिन जो लड़की होती है ना वो सास के कमरे में सोती है, मतलब सास के साथ सोती है। बस वो टाइम चल रहा था मेरा, उसी टाइम मेरे हस्बैंड की डेथ ही हो गई थी, तो ऐसा मौका नहीं मिला। लेकिन हाँ, इस बेड पे याद होगा ना एक वीडियो भी थी जिसमें मेरे हस्बैंड Vihaan को गले लगा के बैठे हुए थे ऐसे गोदी में, जब छोटा सा था। मतलब जब इस घर से गई थी ना तब Vihaan I think साढ़े तीन महीने का था और आज साढ़े तीन साल से ऊपर का हो चुका है Vihaan, चार साल का हो ही जाएगा। पूरे साढ़े तीन साल बाद मैं यहाँ आई हूँ वापस। तो काफ़ी इमोशनल टाइम है मेरे लिए, बहुत ज़्यादा। अंदर से दिखा नहीं सकती, मेरे दिल का दर्द नहीं दिखा सकती इस टाइम में मैं क्या फ़ील कर रही हूँ। हाँ, बस ये है कि अपने आंसुओं को कंट्रोल कर रही हूँ ताकि दूसरों के लिए स्ट्रॉन्ग बनना पड़ता है। देखो मैं अगर रोने लग जाऊँ, दुखी होंगी तो सबका मूड ख़राब होगा, सब रोएंगे, दुखी होंगे। वो सबने बहुत मुश्किल से संभले हैं, हर कोई, चाहे वो मेरी सास हो, ससुर हो, देवर हो, हर कोई बहुत मुश्किल से टाइम के साथ धीरे धीरे संभल के यहाँ तक पहुँचे हैं। तो मैं किसी को भी नहीं चाहती कि वो टूट जाए फिर से। उनको मजबूत बनना है तो मुझे भी मजबूत बनना पड़ेगा। उनके सामने हंस के आना होगा, स्माइल करनी होगी, खुश रहना होगा, क्योंकि मैं खुश रहूँगी Vihaan तो Vihaan खुश रहेगा, Vihaan को हंसता देख के वो भी खुश रहेंगे, है ना। ठीक है जी, एंड करती हूँ वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो फिर आप लोगों के साथ कंटिन्यू करती हूँ, नहा के आऊँगी आप लोगों के सामने। आए अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और दोस्तों में फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। अपना खूब सारा ध्यान भी रखिएगा। Bye bye, take care.